So hey guys welcome to our channel Friend4TECK. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ऐसे अकाउंट्स की जो कि आपके इंस्टाग्राम अकाउंट की कॉपी होती है या फिर किसी भी सेलिब्रिटी की कॉपी होती है, जिससे अब बाद में जाके आपको बहुत दिक्कतें आती हैं। अगर वो किसी सेलिब्रिटी की कॉपी होती है तो आपने उन्हें फॉलो कर लिया है, वहाँ पर आपको जो आपको कंटेंट चाहिए होता है वो नहीं मिलता है, और अगर आपके अकाउंट की कॉपी हो जाती है तो जो है वो दूसरों से मैसेज करता है, इधर उधर की चीज़ें करता है, तो बाद में आपको प्रॉब्लम आती है। तो आप किस तरीके से उसे बैन कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन में जाना होगा। यहाँ पे आप वेबसाइट का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि उसका प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाता है। तो यहाँ पर आप इंस्टाग्राम के अकाउंट में जाएंगे, अपने अपना अकाउंट खोलना है, कोई सा भी आप अकाउंट खोल सकते हैं, उसी से आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पर आप प्रोफेशनल एप्लीकेशन जो इंस्टाग्राम का ऑफिशियल एप्लीकेशन है उसे ओपन करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपको सर्च करना होता है उस अकाउंट का नाम जो कि कॉपी है। आप ये ध्यान दीजिएगा ये ऑफिशियल अकाउंट ना हो या फिर आपका ही अकाउंट ही क्यों ना हो, क्योंकि कॉपी जितने लोग बनाते हैं वो काफ़ी एकदम डिट्टो कॉपी बना देते हैं, जिससे आप भी समझ में नहीं आता है। यहाँ पर आप सर्च कर लेंगे, मैं अभी सर्च कर रहा हूँ दीपिका पादुकोण, जो कि मेरी पर्सनल फेवरेट एक्ट्रेस हैं। यहाँ पर जो एक्ट्रेस होते हैं यानी कि जो सेलिब्रिटी होते हैं ब्लू टिक वाले, उनके काफ़ी ज़्यादा फेक अकाउंट्स होते बने हुए होते हैं जो कि लोगों द्वारा बनाए जाते हैं। तो उसी में से मैं एक चूज़ करने वाला हूं जिसे मैं ए, कोशिश करूंगा कि वो बैन हो जाए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैंने एक सर्च कर लिया है। यहाँ पर दीपिका पादुकोण का काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, तो मैं यहाँ पर एक चूज़ कर लेता हूँ कोई सा भी एक। यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ तीसरा वाला, तीसरा नहीं मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर चौथा वाला। जी हाँ, मैं इस अकाउंट को सेलेक्ट करने वाला हूँ। देखिए आप ये ज़रूर ध्यान दे लीजिएगा कि ऑफिशियल चैनल ना हो, क्योंकि बाद में आपको ही दिक्कत आ सकती है कि आपने ये गलत किया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये ऑफिशियल चैनल नहीं है, या I mean official account नहीं है, फिर भी यहाँ पे फॉलोअर्स आप देख सकते हैं 13.9 के फॉलोअर्स हैं यहाँ पर। इससे क्या होता है, काफ़ी लोग अर्निंग भी करते हैं, पर कोई बात नहीं, बट यहाँ पर ये लोग गलत अफवाहें फैलाते हैं, तो इससे जो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है और, और ये अच्छा नहीं होता है, कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ होता है इंस्टाग्राम के। तो यहाँ पर आप इन्हें बैन करने के लिए आप ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो आपको वहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है और पहला ऑप्शन सेलेक्ट कर देना है रिपोर्ट का। रिपोर्ट के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको फर्स्ट वाला नहीं चूज़ करना है क्योंकि इट्स स्पैम में आ जाता है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे आते रहते हैं, आपको सेकंड वाला सेलेक्ट करना है जिससे कि ये सच में बंद हो जाए, क्योंकि इट्स स्पैम में रिव्यू के लिए जाता है और ये काफ़ी टाइम ले लेता है, बंद नहीं होता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ आप सेकंड वाला सेलेक्ट करेंगे, it's it's impropriate, I mean इसका मतलब है ये सही नहीं है, ये ऐसा होना नहीं चाहिए। तो यहाँ पर आप सेकंड वाला जैसे सिलेक्ट करेंगे आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। पहला होता है रिपोर्ट पोस्ट मैसेज और कमेंट, एंड सेकंड वाला रिपोर्ट अकाउंट। तो आपको अकाउंट रिपोर्ट करना है तो आप अकाउंट पर सिंपली इसे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने तीन ऑप्शंस और देखने को आते हैं। यहाँ पर पहला ऑप्शन का मतलब ये होता है कि ये ऐसे पोस्ट कर रहे हैं जो कि इंस्टाग्राम पर नहीं होना चाहिए, और सेकंड वाला ऑप्शन ये कहता है कि ये जो है पोस्ट कर रहे हैं जो कि किसी को हर्ट करता है। और थर्ड वाला ऑप्शन है ये है कि ये जो पोस्ट हो रहा है ये अंडर थर्टीन अंडर फिफ्टीन का बंदा है जो कि ये पोस्ट कर रहा है जिसको नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर आप फर्स्ट वाले पे सेलेक्ट करेंगे जो कि ये हर्ट नहीं करता है किसी को, या फिर पहला वाला ही आप सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर जो मेन ऑप्शंस होते हैं आपको सिलेक्ट करने के लिए, तो यहाँ पर पहला होता है और यहाँ पर सेकंड लास्ट होता है। तो आपको पहला ही सिलेक्ट कर देना है। जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे तो आपके यहाँ से, आपके अकाउंट से वो अकाउंट जो है वो डिस्क्लोज हो जाएगा। और अगर आप ये चेक करना चाहते हैं ये कब तक बंद हो, तो यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है शो प्रोफाइल। तो यहाँ पर आप शो प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिलता है जो यहाँ नीचे। तो यहाँ पर आप जैसे ही इसको क्लिक करेंगे शो प्रोफाइल पर, तो आप देखेंगे उसका जो प्रोफाइल है वो फिर से ओपन हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो उसका प्रोफाइल यहाँ पर एक बार फिर से आपको देखने को मिलेगा। बट यार दोस्तों वो ज़्यादा दिन के लिए नहीं होगा, क्योंकि, क्योंकि आपने जो ये report किया है ये मास रिपोर्ट एक तरीके से माना जाता है। इसके बाद इंस्टाग्राम इसको चेक करेगा और चेक करने के बाद यहाँ पर वो अपना निर्णय लेगा और अकाउंट को बैन कर देगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये information पसंद आई है तो प्लीज़ लाल बटन दबा के SUBSCRIBE करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। हम इसी तरीके की टेक रिलेटेड वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।